दोस्तों नमस्कार में स्री राम रफ्रिजेशन में सार्दिक भाई आपका फिर से स्वागत करता हूं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा अंदर 30 से 40 प्लांटों की और वीडियो मिल जाएगी आज मैं आपको जा केनल की जरुरत नहीं होती है न इस केनल की साइज होती है दे दो फिट आइट है एक फिट चोड़ा है यानी 12 इंच और ईंच षे इंच होता है यह एवरेज इसके अंदर ये 25 के निकलते हैं, 120 के इस तरीके से प्लाइवूड होता है, इस तरीके से बाहर SS होता है, इंसाइड MS होता है, और आप आपकी पूरा टेंक देखते हैं, इसके लिए जगह चाहिए आपको 20 फित लंबाई, 10 फित चोड़ाई, इतनी जगह में ये पूरा प्ला आप इसको बाब को बार निकाल सकोड़ों, 50 किलो का अगर आप कैनल लेता हो, इसके अंदर क्रेन का सेट आता है, जीसके अन्दर मेनुल्य या ओटोमेक्टिक दोनों तरीके से आप क्रेन को ऑपरेट कर सकते हो, अब मशी न की बाद करते हैं, मशीन इसके अंदर एक ही मश यूज किया जाता है 15 कि अंदर ये प्लांट चलता है इसके लिए को ना ओपरेटर चाहिए ये टोटली ओटोमेटिक प्लांट है लाइट जाएगी लाइट आएगी खुद्ब कुछ चालूगा बरब जमने के बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा इसके लिए मैन पावर सब्सक्राइब का टाइम सुबह आट से रात के आट बजे तक का है अगर आप रात को वीडियो देख रहे हो नो प्रोब्लम आप मेरे वाट्सप दुनों के दुनों वाट्सप नमबर आप उसके उपर मैसेज छोड़ दीजिए या आपका रिक्वार्मेंट लिग दीज आ किया जाएगा और आपको डायरेक्ट सुबह मैं सामने से फॉन कर दूगा उसमें आपको इंफर्मेशन दूसरी भी चाहिएगी तो मिल जाएगी इस तरीके क्या पूरा सेट अप है और इसे ध्यान से देखिएगा और चैनल को अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया ह तब सब्सक्राइब कीजिएगा उसके अंदर एक टन से लगा कर पचास टन तक के सारे प्लांटों की वीडियो होगी मोखी उसमें सारी इंफर्मेशन दन्यवाद